निरंतरता से, है ना, कंटिन्यूटी आपकी रहनी चाहिए, तब जाके एक बहुत अच्छी रैंक आती है। अदरवाइज आप आ तो जाते हो यहाँ तक, ऐसे नहीं आया जाएगा। आप देखना, आपको लग रहा है यहाँ तो ऐसे पहुंच जाएंगे, जीवन निकल जाता लोगों का, कईयों का प्री पास करने में, है ना। तो ऐसा नहीं है कि मैं पढ़ता नहीं था, मैं पढ़ता था। बीच बीच में मूवीज देखी तो उसका मतलब ये नहीं मैं लापरवाह था, हाँ मैं था, लेकिन लापरवाह था, लेकिन मैं पढ़ता भी था खूब। दो ही काम किए थे, सोना, पढ़ना, मूवीज। तो पढ़ता था तब मैं पढ़ता भी खूब था। तो फिर प्री दिया। चलो 2008-10 के आसपास ही यहाँ यहाँ कहाँ बैठे हैं अपन, रिलायंस वाली बिल्डिंग। तो मेरा सफ़र स्टार्ट हुआ था यहाँ सामने एक नारायणा नारायणा दिख रहा है, वो ढक दिया इन्होंने, पहले करियर पॉइंट था यहाँ पे, है ना। तो ग्यारहवीं क्लास में यहाँ आया था करियर पॉइंट में, आईआईटी जेईई की तैयारी करने। कोचिंग थी यहाँ करियर पॉइंट नाम से, कोटा में खूब बड़ा थी करियर पॉइंट नाम से, आईआईटी जेईई की तैयारी करने। इलेवेंथ ट्वेल्थ से वहाँ गाँव में, Jaipur में गाँव है वहाँ से, तो तब वो है गांव Jaipur में ही है, इतना नहीं <laughs> घर नहीं जाना, अभी घर बाद में जाना। जोट, अरे जोटवाड़ा विधानसभा क्षेत्र है, बस इतना ध्यान रखो, अंदर नहीं जाना। तो यहाँ से पढ़ते थे तब, अब मैं भी आप में से कुछ बच्चे शायद मुझसे रिलेट करेंगे, तब अपन पढ़ते थे यहाँ आगे फिजिक्स तो समझ में आती नहीं थी पहले, शुरुआत में नहीं आई थी। वेक्टर वेक्टर पता नहीं, यहाँ वाले जो टीचर थोड़ा फास्ट पढ़ाते थे और एकदम से अपन को तो पहली बार वेक्टर आया, सदिश दिखा, कुछ दिखा ही नहीं सदिश में क्या होता है। तो ऐसा कुछ हुआ था आभास इलेवेंथ क्लास में आते ही, है ना। पहले टेस्ट में जीरो नंबर आए थे और <laughs> पूरे के पूरे न्यूमेरिकल्स का आए। तो धीरे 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 धीरे, लेकिन उसमें यह था कि वो शुरू के दो साल ऐसे निकले कि आदमी क्लास में पूरा सीरियस, मुझे पता है ऐसे बच्चे कुछ होंगे यहाँ पे, क्लास में पूरा सीरियस होके पढ़ते, सब कुछ था, घर पे जाके बहुत कम पढ़ता था, कभी पढ़ाई कभी नहीं पढ़ाई, टेस्ट वगैरह में नंबर कम आते, क्योंकि मैच्योरिटी नहीं थी। जो आईआईटी जेईई जो डिमांड कर रही थी वो उतनी परिपक्वता थी नहीं उस साल। ऐसी कई बच्चों में मैं देखता हूँ अब कि वो तैयारी कर रहे हैं लेकिन उनमें परिपक्वता नहीं आती। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज अगर थोड़ी मैच्योरिटी आई है उसका एक रीजन ये भी है कि हमने उस साल पहले तब वो वहां पे एक कदम रख दिया था। आज आप दौड़ना स्टार्ट कर रहे हो तो हो सकता है दौड़ नहीं पाओ, लेकिन कल आप जरूर दौड़ जाओगे। ऐसा कुछ था वो, वो शुरुआती इनिशियल फेज। तब धीरे धीरे सीखा, फिर दो साल में क्या होना था, कुछ नहीं होना। फिर अगले साल ट्वेल्थ बाद में तब थोड़ी सी मैच्योरिटी आई, फिर वही बात मैच्योरिटी आ गई, लेकिन पढ़ाई कम करते थे, पढ़ाई करने का इतना वो नहीं था। शुरू में पढ़ लिए फिर नहीं पढ़े, तो कैसे कर करा के बीटेक की एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल गई बीकानेर से, मैंने बीटेक किया 2015 में बीटेक हो गई, ठीक है। और बीटेक में कोई पढ़ता है नहीं, एग्जाम वाले दिन लास्ट वाले दिन पढ़ लेते हैं और कर करा के पास हो जाते हैं। हैं हाँ, बीकानेर ही रहता था मैं, बीकानेर से हो गया, एमपी कॉलोनी में रहता था, ठीक है। हाँ, व्यास कॉलोनी में, एमपी में, दोनों जगह रहा। अरे कुछ नहीं है, इनको अलग फील होता है बीकानेर। जैसे अब कोई अभी कहते हैं Jaipur में रहते थे हम, तो ऐसे फील होता है ये कुछ थोड़ा सा।
हाँ, चार साल बीकानेर रहा। तो पंद्रह में बीटेक उसके बाद सोचा क्या करें अब, कुछ तो आता ही नहीं। लेकिन फिर लगा कि पढ़ाते हैं अपन, पढ़ाने का शौक था तो मैथ्स पढ़ाई तब, है ना, इलेवन ट्वेल्थ वालों को तो शुरू में कि कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाएंगे या मैथ्स पढ़ाएंगे। लेकिन एक दो महीने में समझ में आ गया कि नहीं यार, पढ़ाने में मजा नहीं है। फिर कि वो तब S S C C G L चला करती थी, चलती थी क्या ऐसे चलती, क्या अब भी चलती है। <laughs> तब इसके ज्यादा ऐसे मतलब चर्चे हुआ करते थे। दोस्तों ने कहा कि यार आईएएस आरएएस की तैयारी करते हैं। मैं नहीं भाई, इतनी हिम्मत नहीं है अपने से, आरएएस आईएएस नहीं बना जाएगा, अपनी हिम्मत भी नहीं है। एसएससी सीजीएल करते हैं ट्राई, तब भी डर लगता था पता नहीं इंस्पेक्टर कैसे बनते हैं, पता नहीं कैसे बन जाते कि नहीं बन जाते। फिर चार साल बाद में ये भी लगा कि अब यार घर वालों ने तो ये लगाया, तब ये लगता था जैसे फर्स्ट ईयर में आए तो प्लेसमेंट होगा, बड़े खूब पैसे आएंगे, ये होगा, ऐसे मतलब ऐसे लालच ऐसे दिखाते हैं सब फर्स्ट ईयर में कि अब बिना पढ़ाई कहाँ से प्लेसमेंट हो गया, कुछ पढ़ाई करी नहीं उस लाइन में। और फिर बाद में लगा कि यार अब करना कुछ काम, तो फिर कहा कि पढ़ाएंगे, पढ़ाने से पार नहीं पड़ी। तो एक दो महीने तो पढ़ाया, फिर वो साथ साथ एक साल तक पढ़ाया भी था। फिर सीजीएल की तैयारी करी तो 2016 यहाँ जिंदगी में पहली बार पढ़ाई करना स्टार्ट करी थी मैंने यहाँ, मतलब मेहनत करना, वो सारा पढ़ाना पढ़ना सारा। तो फिर फर्स्ट अटेम्प्ट में यहाँ सीजीएल में कुछ अच्छा काम हो गया था कि नौकरी मिल जाएगी बढ़िया से, इंस्पेक्टर वाली पोस्ट। पहले लगता ही शुरुआत में, हो सकता है आपको भी लगता है यार आरएस अपन कैसे बनेंगे कि नहीं बनेंगे, ऐसा सबको लगता है, मुझे भी लगता था। फिर 16 का ये 2017 में आते आते इसका मेंस हो गया था शुरुआत में, और ज्वाइनिंग आनी बाकी थी, मतलब रिजल्ट फाइनल रिजल्ट नहीं आया था, तब तक लग गया था कि अपना काम हो जाएगा। अब लेकिन ये भी होता है कि इंसान एक सीढ़ी पे जाने के बाद में फिर सेटिस्फाई नहीं होता, धीरे धीरे उसको फिर कॉन्फिडेंस आता जाता है। अब उसको दूसरी सीढ़ियां भी दिख रही है यहाँ पे। फिर मुझे लगा यार अब आरएस करना चाहिए। थोड़ा सा बहुत यहाँ पे रिसर्च किया था, पता लगा कुछ ज़्यादा मतलब है नहीं, इंस्पेक्टर की पोस्ट में ज़्यादा पावर नहीं है, आप कुछ कर नहीं सकते, और ज़्यादा तो बाहर पोस्टिंग पे दे देते हैं, तो क्या मतलब है उस चीज़ से। फिर लगा आरएस की तैयारी करनी चाहिए। तो 2017 में यहाँ आया मैं Springboard में। तब हमारे यहाँ बिल्डिंग जो मेन बिल्डिंग नहीं है क्या, वहाँ क्लासेस चलता कर चला करती थी, एक ही वहाँ पे दो तीन क्लासरूम थे। तो यहाँ से फिर तैयारी स्टार्ट करी, 2017 में तैयारी करी, और 2018 18 में आरएस मेंस आरएस की वैकेंसी आ गई, 2018 वाली वैकेंसी। तब तक ये इसकी ज्वाइनिंग भी आ गई, ज्वाइनिंग आई चंडीगढ़ में। और सोचा तो ये था कि Jaipur में ज्वाइनिंग आ जाएगी तो पढ़ाई भी साथ में हो जाएगी, लेकिन जब चंडीगढ़ में ज्वाइनिंग आई फिर वहाँ पे साथ साथ वैकेंसी आ गई, तब हमारा सिलेबस हो गया था लगभग, तब साल पंद्रह महीने में सिलेबस हो जाता था हमारे। आजकल आपको तो खूब सारी चीज़ें पढ़ाते हैं, फिर भी आप नहीं पढ़ते हो, ठीक है।
फिर क्या हुआ, हाँ दो महीने मैंने जॉब करी वहाँ पे चंडीगढ़ में, फिर रिजाइन कर दिया मैंने वहाँ से वापस। तो एक बड़ा डिसीजन लिया कि पढ़ाई नहीं हो रही थी। यही होता है, आदमी दूसरी जगह पे जाता है तो सात महीने भर तो जोश में पढ़ लेता है, फिर बाद में पढ़ाई नहीं होती। तो मेरे साथ भी लगभग यही हुआ, फिर पढ़ाई नहीं हुई, जॉब छोड़ दी। फिर वो प्री दिया, इसका प्री पास हो गया, फिर मेंस दिया, मेंस पास हो गया, और लास्ट में फिर फाइनल रिजल्ट आया और उसमें फिर ये रह गया कितना, 812 रैंक, मतलब रह गया लास्ट में, है ना। और रिजल्ट देखो इसका कितना टाइम लग गया। पहले इसका आर एस 2018 का जो दिसंबर, फिर 19 का जो जनवरी आया अठारह वाला, तो तब इसका एग्जाम हो जाना चाहिए था, लेकिन इसका एग्जाम फिर छह महीने आगे खिसक गया। हुआ था कैसा, कईयों ने दिया होगा आपने। फिर उसके बाद दोबारा जब रिजल्ट आया, फिर मैं मेंस देने के बाद 2018 के मेंस के बाद आदमी आरएस में ही गलतियां करता है। जैसे मेरी कुछ गलतियां बताऊं मैं, है ना, दो तीन गलतियां बताता हूँ बड़ी बड़ी। तो पहले तो जो प्री का एग्जाम हुआ और प्री के बाद में मेंस, मैंने एक बार आते आपको बताया होगा कि इस इस पढ़ाई में शुरू में तो खूब मजा आता है, पहली पहली बार पढ़ते हैं तब, बाद में मजा नहीं आता है। तो ऐसा ये मजा मेरे को भी मिलना खत्म हो गया था कि बार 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 एक ही चीज को पढ़े जाओ, कुछ इंटरेस्ट आ नहीं रहा, टेस्ट के लिए पढ़ना है। तो बीच में यहाँ गैप खूब दिया मैंने ऐसे, मतलब जैसे बीटेक वाली आदतें फिर से स्टार्ट होगी, पाँच सात दिन तो खूब पढ़ लिया और पाँच सात दिन सिलेबस होने के बाद में ज़्यादा होता है ऐसा, जब आपको खुद को ही सेल्फ स्टडी करनी पड़ती है। तो पाँच सात दिन खूब पढ़ लिया और पाँच सात दिन आपने पढ़ाई बिल्कुल ही नहीं करी, तो ऐसे दौरे ज़्यादा पढ़ने लग जाते हैं, गैप। पाँच सात दिन फिर खूब पढ़ लिया, पाँच सात दिन कुछ बिल्कुल नहीं पढ़े। 2015 से पहले मूवीज़ वगैरह सारी देखते थे, सारे दिन ये काम होता था, मूवीज़ देख लो, ये कर लो, है ना, मस्ती करना सारे दिन। फिर यहाँ से आने के बाद 2015 से 16, 17, 18, तीन साल तक कुछ नहीं किया। जितनी मूवीज़ वगैरह सारी पेंडिंग थी वो यहाँ इस प्री से मेंस वाला जो गैप था उस दौरान पूरी करी। मतलब पाँच सात दिन पढ़ने वाले में कुछ नहीं, फोन ऑन स्विच ऑफ, किसी से बात करना नहीं। फिर वो जो लास्ट के पाँच सात दिन आते जिसमें कुछ नहीं पढ़ना, चाहे टेस्ट मतलब तीन दिन बाद में, लेकिन नहीं, ऐसे मन में पता नहीं क्या कॉन्फिडेंस होता है कि हाँ पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, अरे हो जाएगा हो जाएगा सिलेबस। फिर दो दिन बचते उसको तो ऐसे पढ़ लेंगे, उसको ऐसे, वो वहाँ हो गया वो तो हो गया, हाँ बताओ मूवी कौन सी देखनी है ये बताओ। फिर एक नई वेब सीरीज का जमाना भी आ गया था उस टाइम, ठीक है, तो यहीं से स्टार्ट हुआ था वेब सीरीज वगैरह। फिर कैसे जैसे मेंस तक पहुंचा और मेंस में पता लगा, फिर मेंस बाद में दो साल ऐसे ही खराब किए, एक आरएस में दूसरी गलती, देखो मैं गलतियां नोट करता हूँ। पहली चीज तो गैप, तो गैप को हम ऐसा कहेंगे कि इसको कैसे पूरा करो आप, निरंतरता से ना, कंटिन्यूटी आपकी रहनी चाहिए, तब जाके एक बहुत अच्छी रैंक आती है। अदरवाइज आप आ तो जाते हो यहाँ तक, ये ऐसे नहीं आया जाएगा, आप देखना आपको लग रहा है यहाँ तो ऐसे पहुंच जाएंगे, जीव निकल जाता लोगों का, कईयों का प्री पास करने में, है ना। तो ऐसा नहीं है कि मैं पढ़ता नहीं था, मैं पढ़ता था, बीच बीच में मूवीज देखी तो उसका मतलब ये नहीं मैं लापरवाह था, हाँ मैं था।
लेकिन लापरवाह था, लेकिन मैं पढ़ता भी था खूब। दो ही काम किए थे, सोना, पढ़ना, मूवीज। तो पढ़ता था तब मैं पढ़ता भी खूब था। तो फिर प्री दिया और मेंस दिया, तो एक काम तो ये गैप वाली चीज। दूसरी क्या बता रहा था मैं अभी भी एक चीज है, हाँ R S, R S mains दिया, मेंस देने के बाद फिर वही बात। हाँ, लेकिन मेरे साथ थोड़ी दिक्कतें लगती मेरे को। देखो, पैसे कमाने के बार बार मौके मिले थे, यहाँ भी मिला था। जैसे मैं सीजीएल के मेंस दिया तो मैं सीजीएल वाली कोचिंगों में पढ़ा सकता था, मौके मिला, लेकिन मैंने वहाँ ड्रॉप किया कि नहीं नहीं अभी पढ़ेंगे। फिर ये नौकरी लगी सरकारी, तब लगा कि पैसे कमा लेते हैं, फिर लगा कि नहीं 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 एक बार नौकरी छोड़ते ही हैं फिर देखेंगे बाद में। तो ऐसे बार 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 बार, जबकि पैसे सच में थे नहीं, फिर भी आदमी आगे से आगे से आगे से आगे काम करे जा रहा है कि नहीं अभी और करना और करना और करना, ताकि वो होता है ना कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो वो उसके आगे। फिर ये मेंस देने के बाद में अगर आदमी यहाँ भी कंटिन्यू रहता पढ़ाई में तो अपना लेवल और बढ़ता, लेकिन वो फिर कि नहीं अब पढ़ाना है। फिर मैंने यहाँ पढ़ाने वाली लाइन में वापस आ गया था। दो साल ये काम किया, बीच में एक कोविड आ गया, कोविड नाम की चीज देखी, हाँ, तो वो आदमी को झकझोर कर देता। आप तो फ्री में पास होने वाले हो उस टाइम, लेकिन ये पता नहीं पढ़ गए हो। अरे कुछ कुछ लोग होंगे मतलब, है ना। हाँ, आप में तो छोटे छोटे नहीं, वो और बच्चों में तो कईयों में छोटे छोटे बच्चे हैं, वो सारे कोविड वाले ही हैं लगभग, कई में, ठीक है। तो कोविड वाला टाइम भी यहाँ पे आया, फिर उसके बाद कोविड के टाइम ही रिजल्ट आया। तो एक तो ये सा, ये कि मेंस देने के बाद में बच्चे पढ़ाई नहीं करते आरएस में, ये सबसे बड़ी गलती रहती है, ऐसा नहीं करना होता आपको, ठीक है। और फिर रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के बाद में पता लगा आठ सौ बार रैंक, फिर वापस से पढ़ाई स्टार्ट करी। तो पढ़ाई स्टार्ट करी, उसमें प्री के एग्जाम तक तो वो घर से रह के ही पढ़ाई करी। तो मैंने ये भी देखा कि जैसे ये मेंस वाली पढ़ाई, फिर उसके बाद ये दो हज़ार आर एस इक्कीस की वैकेंसी सात दिन बाद में आ गई थी, हमारे रिजल्ट आया तब, फिर वापस से किताबें उठाई। तो पहले तो ये लगा कि एस आई का एग्जाम आया था तब सब इंस्पेक्टर का फॉर्म भरते हैं, तो तब टारगेट ये था कि ढाई महीने बाद एग्जाम था, इसको फोड़ेंगे। और फोर्थ एग्जाम था, उसमें मेरे कम नंबर ही आए थे, अट्ठासी नंबर ही आए थे, है ना, उसमें फोर्थ में। तो सबसे कम एक दिक्कत यहाँ कर दी। पढ़ाई के हिसाब से दिक्कत बताऊं तो मैं आपको बार बार वही बता रहा था, हिंदी और English fourth paper, paper number fourth, यहाँ पे गड़बड़ करी। चौथी बात कि कोचिंग से दूर चल जाना, घर पे रह के पढ़ाई करना, मतलब आपके पास ऐसा माहौल रहना चाहिए हमेशा कि आपके आसपास पढ़ाई वाले बंदे रहने चाहिए, पढ़ाई की बातें करें। आप बिल्कुल दूर जाते हो, हालांकि मैं ज़्यादा दूर भी नहीं था, मैं संडे को यहाँ आता था टेस्ट देने, वो भी मैंने बताया ना कि कभी पढ़ाई का मन नहीं किया तो ऐसे लगता रहता कि टेस्ट दूँ टेस्ट दूँ, नहीं दूँ नहीं दूँ। एक बार तो बाइक लेके आता, रास्ते से मुड़ के वापस चला जाता।
ये ये ऐसे दौरे हैं जो सबके साथ होते हैं, आपको फील करना पड़ता है। ये अंदर की बातें हैं जो शायद आपको कोई बताता नहीं है, अंदर ही अंदर होती है, है ना। ये करना नहीं करना, मन नहीं कर रहा यार, पूरी चीजें आती नहीं, आधी आती है, टेस्ट दें नहीं दें, फिर कि यार क्या करें। तो दोस्त को फिर ऐसे ही उसको दोस्त को बोल रहा कि अपन दोनों मिलेंगे, लेकिन उसको झूठ बोल दिया यार मेरे तो कोई दिक्कत हो गई, मैं तो वापस जा रहा हूँ, और ऐसे वैसे कुछ हो गया। तो कौन सी बात थी, क्या बता रहा था मैं? हाँ, कोचिंग से दूर दूर नहीं जाना, मतलब कैसे ना कैसे आपको आसपास ही रहना है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन रखनी है कैसे ना कैसे, तो कोचिंग से दूर भी ज़्यादा आपको नहीं जाना है, ठीक है। फिर 2021 की वैकेंसी आई, इसमें पढ़ाई करना स्टार्ट किया। फिर प्री के बाद में प्री और मेंस के बीच का गैप आया, तब मेरे को थोड़ा सा आइडिया लग गया था प्री तक आते आते कि इस बार भी कुछ दिक्कत हो सकती है अगर अपने निरंतरता नहीं रखी तो। फिर खुद से निरंतरता नहीं रखी जाती, तब आर एस मेंस का बैच चलता था, तब यहीं चलते थे बैच में, वहां बैठता था, वो जो पोल दिख रहा है बड़ा वाला उसके पीछे पीछे वहां लगभग, अरे मध्य को वहां, मतलब ये शायद ये ऊपर नीचे वाला जो क्लासरूम है यहीं चलती थी, तो वहां आके चुपचाप बैठता था। पढ़ी हुई चीजें थी सारी, लेकिन उनको वापस से क्या करना, कंटिन्यूटी बना जाना, क्योंकि यहाँ आर एस मेंस की आठ घंटे या दस घंटे क्लास होती, तो उस बहाने अपन भी पढ़ लेते। मेरा ये है कि एक माहौल दे दो तब तो मैं पढ़ लेता हूँ, फिर कुछ नहीं बातचीत, फोन देखना और यहाँ ऐसा नहीं, तो बैठे बैठे नोट्स बना लो, शॉर्ट नोट्स बना लो, अपने हिसाब से चीजें पढ़ लो। तो पीछे बैठे बैठे सर की बातें सुनी तो सुन ली, सुनी हुई बातें याद भी रहती है, वापस से आप दोबारा देख लो। तो वहाँ पीछे बैठ के पढ़ाई करी, फिर वो तीन चार महीने पढ़ाई थी, उसके बाद में थोड़ा रिजल्ट ठीक रहा था। तो ऐसी कुछ चीजें यहाँ पे रही। तो मेन चीज तो यही थी, सबसे बड़ी बात तो ये बताऊं तो ये नहीं करना होता है। ये वाली कौन सी रैंक अभी इस बार कौन सी थी? हाँ, ये दो सौ चौबीसवीं रैंक थी, लेकिन दो सौ चौबीसवीं रैंक भी थोड़ी देखो तो मेन चीज तो ये रही ना। मैंने कहा कि ये मेंस देने के बाद में दो साल तक कुछ नहीं किया, पढ़ाना या इधर उधर करना। अगर व्यक्ति कंटिन्यूअसली निरंतर रहे, यहाँ भी यही था। पहले एक बार हमारे दिसंबर तक सिलेबस हो गया, लगभग मेरे को लग रहा था एग्जाम हो जाना चाहिए, लेकिन छह महीने एग्जाम आगे खिसक गया। तो मैंने कहा था कि आपकी तैयारी यहाँ जाने के बाद ऐसे भी आती है, फिर वो वापस चली जाती है, फिर यहाँ आती है, एक टाइम बाद ऐसे ऐसे चलता रहता है। किसी के ये लेवल चल रहा है, डेढ़ साल तक उसने पढ़ाई कर ली, यही एग्जाम हो गया, तो हो सकता है वो टॉप कर जाए एग्जाम को। तो अगर लंबा अगर फेज चल गया तो उसमें फिर कंटिन्यूटी बहुत बड़ी यहाँ पे इसमें रोल प्ले करेगी, इसलिए इसको बहुत मेंटेन करना। आजकल वेब सीरीज का जमाना भी है, आजकल सोशल मीडिया का जमाना है खतरनाक, रील्स का जमाना आजकल एक बार देखने लग गए, उससे क्या है कि फोकस भी कम हो जाता है। बार बार एक रील देखी आपने दस सेकंड की, फिर दूसरी आ गई, तो आपका वो फोकस है वो एकाग्रता कम हो रही है, ज्यादा बोलने से इधर उधर ये तो ये जमाना, तो इनसे बचना पड़ेगा आपको। ये आजकल जमाने में ये सारी चीजें करनी पड़ेगी, और ये गैप आपको नहीं देने होंगे। प्लस ये हिंदी इंग्लिश में मेरे पता नहीं क्या हो रहा है, पिछली बार भी अट्ठासी नंबर आए, इस बार चौरासी नंबर ही आ गए।
हालांकि इस बार के 84 नंबर ठीक है, मतलब इतने बुरे नहीं है, अगर ये नब्बे नाइन्टी फाइव तक आ जाते तो अच्छे नंबर है। पिछली बार तो अट्ठासी इसलिए खराब है कि टॉपर के आए थे 148, तो 60 नंबर का गैप, 60 में तो आदमी रेस से बिल्कुल ही आउट हो जाता है। इस बार टॉपर के आए हैं लगभग 116 नंबर, इसलिए ठीक ठाक है, ज़्यादा गैप नहीं है, लेकिन पिछली बार ज़्यादा गैप था। तो हिंदी इंग्लिश पता नहीं मेरे तो तोड़ निकला नहीं क्या है, मतलब एवरेज थी वो एवरेज ही रह गई। तो हिंदी इंग्लिश को पढ़ो, इसलिए मैं तो बार बार ये कहूँगा आपको कि कम से कम 100 नंबर, और कईयों की होती भी है, मतलब कईयों को मेंस पास नहीं हुआ, उनके हिंदी इंग्लिश में 90 नंबर आए हैं। तो अगर आपकी हिंदी इंग्लिश बढ़िया है तो फिर इसका मतलब आपको कहाँ ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है, पेपर जो 1 2 3 है वहाँ पे अगर मेहनत करने की जरूरत है तो उस चीज़ों को देखो। और तो क्या है, बाकी पढ़ाने वाला काम मैं बीच बीच में करता रहता था, पढ़ाने से शुरुआत करिए, ठीक है। हाँ इस बार क्या, इस बार तो मैंने प्री नहीं दिया था पहले ही, मतलब फिर मैं पढ़ा रहा था, मैं खूब हो गया रे पढ़ लिया मैं, तो आपको दिख नहीं रहा मैं पहले परेशान हो गया पढ़ने से, दिख नहीं रहा ये आपको। मैंने देखो बीटेक करी थी, मैंने दोस्तों को ये कहा था कि मैं पढ़ाऊंगा कोचिंग में, तब दोस्तों ने कहा था पढ़ ले तू टैलेंटेड, पढ़ लेगा सही कर लेगा। मैं मेरे से नहीं होगी पढ़ाई, मैं छोड़ दिया पढ़ाई, तब मैंने उस टाइम मना कर दिया था। लेकिन फिर वो 1-2 महीने पढ़ा के मुझे लगा नहीं यार पढ़ते हैं, फिर पढ़ाई करी कैसे जैसे करी, तो यहाँ मेरी हालत खराब हो गई थी 2018 वाले मेंस में, पढ़ाई नहीं जाता कई बार 5-5 7 दिन तक। मैंने कहा ये क्या हो रहा है, नौकरी भी छोड़ दी फिर भी पढ़ने का मन नहीं कर रहा। ये होता है ना कई बार, कईयों को नहीं समझ में आ रही होगी, जिनका खूब मन कर रहा है उनको नहीं समझ में आ रहा कि ऐसा भी होता है, लेकिन कईयों को होता है क्या अभी से <laughs> अभी से हो रहा है, कई कहते हैं हमारा तो होता ही है, रोजाना ही होता है, शुरू से ही होता है, ये क्या करने की बात है। तो इस चीज से कैसे देखो होता सबके साथ है, तो कैसे कनेक्ट रहे, एक तो कोचिंग के आसपास रहो, सारे दिन पढ़ो, ये उल्टी सीधी चीजें इनसे दूर रहो, मेडिटेशन करो, थोड़ा सा कुछ प्रैक्टिस करो, एक्सरसाइज करो, तो इन चीजों से पास पास रहो। क्या हाँ। नहीं नहीं, यहाँ सिलेबस पूरा हो जाए फिर देखो टेस्ट होने, टेस्ट सीरीज यहाँ हमेशा चलती है, ऐसी बात नहीं है। लगभग जैसे मान लो भी वैकेंसी आ रही है तब तो टेस्ट सीरीज चलेगी, तो 3-4 महीने आप प्री में हो जाओगे, 4 महीने मेंस में, फिर अगर मेंस मान लो हो गया उसके भी 1-2 महीने बाद वापस स्टार्ट हो जाती है, बीच बीच में चलती रहती है टेस्ट सीरीज, ऐसे बंद नहीं होती। जो लोग वापस कंटिन्यू रखना चाहते हैं, हाँ, लेकिन आप यही करना, जैसे मेंस दो और एग्जाम हो जाए तब आईएएस की तैयारी करना स्टार्ट करना।
आपको लेवल अपना बढ़ाना चाहिए, जितना लेवल है उससे ऊपर जाना चाहिए। उससे क्या होगा, वहाँ एक निबंध आता है तो अपने भी निबंध आता है तो निबंध आपका और अच्छा हो जाएगा। एथिक्स आप वहाँ पढ़ोगे एक पूरे पेपर में तो एथिक्स अच्छी हो जाएगी। प्लस आईएएस के एग्जाम में पढ़ोगे तो मन से संकीर्णता दूर हो जाती है। ज़्यादा पढ़ने से फिर ये चीज़ें आपको छोटी लगेगी, कंटिन्यूटी आपकी बनी रहेगी। हर साल एग्जाम आता है तो शायद हर साल एग्जाम आए तो ये इतनी दिक्कतें नहीं आए। आदमी की ज़्यादा दिक्कत तो कई बार इसलिए हो जाती है, पढ़ता है दूर दूर तक दिखता ही नहीं कि पता नहीं क्या है, तो फिर वो पढ़ाई उतनी अच्छी नहीं हो जाती, नहीं हो पाती। ठीक है, तो जैसे आपका मेंस का एग्जाम हो जाए उसके बाद आईएएस की तैयारी स्टार्ट करना। ऐसे मत करना अरे पूरे करा दिया।